इसी को क्या बोलता है हम टेसला तो सुनिए one tesla का definition क्या होता होगा जब one meter ये देखिए one meter length के wire में one ampere का parent flow हो रहा होता है और अगर वो wire वो वाइर one gluten force experience कर रहा होता है तो उसका है magnetic field कितनी होती है one tesla इसका एक और यूनिट है जो आप हायर क्लास्स में पढ़े हैं वेवर पर मीटर स्क्वाइर जिसको कि हम शॉट में लिखते हैं डबलू बी पर मीटर स्क्वाइर ओके कुछ पॉइंट्स इसमें अगर आपको नोट करना हो तो आप नोट कर सकते हैं देखिए कुछ पॉइंट्स हैं इसमें उसको मैं फोड़ना नहीं चाहता हूं आ आप देखिए यह जो फोर्थ होता है इस फोर्थ इस पर्पेंड़िकूर्ट तु दो दो direction of the current ना आई के भी पर्पेंड़िकूरर चो देखा आतने that this force is perpendicular to the direction of the magnetic field. ये दो points note कर लीजे. और एक point बहुत important था, by reversing the current, we can reverse the direction of the force. और एक point बहुत important था, कि along the, if conductor is parallel to the magnetic field, then there will be no force on the conductor. ओके ये बाते आपको ध्यान रखने हैं, इसके बाद हम इन सारी बातों को देखते हुए, आगे कुछ questions करेंगो और DC motor का concept हम देखेंगे क्या होता है.